आप सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं राजस्थान विद्या संबल वैकेंसी 2024। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर के द्वारा ये विज्ञप्ति जो है वो जारी की गई है। ये महाविद्यालय के कॉन्टैक्ट नंबर हैं, ये ईमेल आईडी है। आपको किसी भी प्रकार की आवेदन फॉर्म से संबंधित अगर कोई समस्या है तो आप यहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। तो विज्ञापन के अंदर क्या कहा है, इसमें यह कहा है कि महाविद्यालय में अध्यापन व्यवस्था को सुचारू बनाने के लिए राज्य सरकार के द्वारा जो विद्या संबल योजना प्रारंभ की गई है, उस विद्या sambal yojana के तहत जो इस महाविद्यालय के अंदर पात्र व्यक्तियों से Guest faculty के रूप में आवेदन फॉर्म जो है वो आमंत्रित किए गए हैं। तो आवेदन करने की जो लास्ट डेट बताई गई है वो ग्यारह दस दो हज़ार चौबीस साय पाँच बजे तक बताई गई है। आपको बता दूं कि इसके अंदर कौन अभ्यर्थी अप्लाई करने के योग्य है, तो इसमें महाविद्यालय शिक्षा सेवा नियम 1986 में सहायक आचार्य के पद हेतु वर्णित जो शैक्षणिक योग्यताएं हैं वो पूर्ण करने वाला अभ्यर्थी जो है वो आवेदन कर सकता है। न्यूनतम आयु जो है वो 21 वर्ष होनी चाहिए, मैक्सिमम आयु आपकी कितनी भी हो सकती है, ठीक है। तो इसके अंदर बात करें क्वालिफिकेशन की, तो इस रूल्स के अकॉर्डिंग Assistant professor के लिए कौन अभ्यर्थी अप्लाई कर सकता है, जिस विषय में आप अप्लाई कर रहे हैं उस विषय में या उससे संबद्ध विषय में पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में आपके पास में मास्टर डिग्री यानी पीजी की डिग्री होनी चाहिए। अब चूंकि इस महाविद्यालय के द्वारा ये जो विज्ञापन जारी किया गया है ये प्रोफेशनल विषयों के लिए जारी किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि बीबीए और बीसीए प्रत्येक के अंदर तीन तीन रिक्त पदों के लिए ये विज्ञापन जारी किया गया है। मैंने पहले भी आपको वीडियो बना करके इसके बारे में जानकारी प्रदान की थी कि नए जो पाठ्यक्रम है यूजी के अंदर बीबीए और बीसीए जो है संचालित किए गए हैं और पीजी के अंदर एमबीए और एमसीए संचालित किए गए हैं। तो जिस प्रकार से आज ये बीबीए और बीसीए के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, उसी प्रकार से एमसीए और एमबीए के लिए भी आपको विज्ञापन जो है वो देखने को मिलेगा और अन्य कॉलेजों के विज्ञापन भी आपको इसी प्रकार से देखने को मिलेंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि Vidya sambal yojana से जुड़ी जो भी अपडेट होती है मैं आपके लिए लेकर के आता हूँ। तो इनमें से किसी भी विषय में आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास में संबंधित विषय में पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में पीजी की डिग्री होनी चाहिए। और अगर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा या फिर सीएसआईआर के द्वारा इन विषयों में से जो नेट एग्जाम है वो आयोजित कराई जाती है तो आपके पास में नेट की डिग्री होनी चाहिए। अगर आयोजित नहीं कराई जाती है तो आप मास्टर डिग्री के बेस पर ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
और अगर आप पीएचडी क्वालिफाइड हैं तो सोने पे सुहागा है, लेकिन आपकी पीएचडी जो है वो यूजीसी रूल्स 2009 या 2016 के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। आपका इसमें जो सिलेक्शन किया जाएगा वो आपके एपीआई स्कोर के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। हर विषय का एपीआई स्कोर तैयार किया जाएगा और टॉप एपीआई स्कोर वाला जो अभ्यर्थी है उसको महाविद्यालय के द्वारा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कॉल किया जाएगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम पर आपको अपने सारे ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो लेकर के महाविद्यालय में उपस्थित होना है। अगर आप ज्वाइनिंग करते हैं तो उस वक्त आपको एक शपथ पत्र जो है वो भर करके देना होगा। शपथ पत्र का जो प्रारूप है वो आपको ये जो आयुक्तालय की ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदन फॉर्म का प्रारूप भी आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको आवेदन फॉर्म पूरी तरह से फिलअप करना है, उसके साथ में अपने सारे शैक्षणिक डॉक्यूमेंट्स, प्रशैक्षणिक डॉक्यूमेंट, अन्य जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लगानी है और इस आवेदन फॉर्म को आपको एक लिफाफे के अंदर डालना है और उस लिफाफे के ऊपर आपको लिखना है विद्या संबल योजना के तहत Assistant professor के लिए आवेदन फॉर्म, नीचे विषय का नाम लिखना है और दाएं साइड में ऊपर जो है आपको उस महाविद्यालय का एड्रेस लिखना है, बाएं साइड में आपको अपना एड्रेस लिखना है। तो आप चाहें तो व्यक्तिगत रूप से जाकर के महाविद्यालय में जमा करा सकते हैं, आप चाहे तो बाई पोस्ट जो है महाविद्यालय के अंदर भेज सकते हैं। इसमें कोई आवेदन शुल्क नहीं है, न कोई एग्जाम होगी, न कोई इंटरव्यू होगा, सिर्फ आपके एपीआई स्कोर के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। तो इस सत्र के अंदर आपको कब तक रखा जाएगा, इसमें या तो 24 सप्ताह या फिर 28 फरवरी 2025, दोनों में जो भी डेट पहले पूरी हो जाएगी आपको जो है इस पद से हटा दिया जाएगा, फिर दोबारा जो है आवेदन फॉर्म आमंत्रित किए जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप योग्य हैं तो आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए। तो ये थी आपके लिए विद्या संबल वैकेंसी से जुड़ी हुई अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।